बिसम्मिल्यार हमार रहीम, आप सभी के वेलकम हो गया हमारे पार्ट थ्री में, आज हम लोग अपने शोपिफाइ स्टोर जो हम लोग ने इंटरनेशनली क्रियेट किया है, उसका प्लैन पर चेस्ट करने वाले हैं, प्लैन बाइ किस तरी किसे करना है, सारी देटेल में हम लो करना शोपिफाइ इंटरनेशनल का कोर्स चल रहा है, आप लोग इस कोर्स को सीख कर दुनिया के किसी भी मुलक में बैठे वो, आप लोग काम कर सकते हो, आप ड्रॉपशिप इंटरनेशनल का कर सकते हो, अदर्वाइस अगर आप प्राइवेट लेबल भी करने चाहर हो तो आप इस course को देखकर start कर सकते हो simple से आप लोग इने करना यह है कि आप मेरे चैनल पर जाओगे ना playlist वाले section में playlist में आपको एक पूरी की पूरी playlist मिल जागी Shopify International Course 2024 के नाम से आप लोग उसको जागे जोईन कर लो आपको step by step जो है वीडियोस मिलती जाएंगी तो इधर मैंने अपने Shopify का वही अकाउंट डैशबोर्ड लोग इन किया हुआ है इधर आप लोग देखो तो हमारा one day left in your trial लिखा आ रहा है इधर मैं आगर आपको select plan के उपर click करके दिखाऊं तो हमारे सामने सारे के सारे plans Shopify के show हो जाएंगे इधर मैं आपको दिखाता हूँ अभी scroll करके हमारे पास जो पहला plan आता है वो basic level का होता है इसमें आपको one dollar pay करना है आपने हर मन्त उसके बाद दूसरे महीने आपने इसको देने है पच्छिस dollar जो कि इधर 24 dollar लिखा हुआ है उसके बाद दूसरा Shopify का plan आता है इसमें भी आपने पहले महीने एक dollar देना है उसके बाद दूसरे महीने से ये आप से 69 dollar चार्ज करेंगे तीसे नमबर पे आता है advance का इसमें आप लोगों ने पहले महीने एक dollar देना है उसके बाद आप से दूसरे महीने ये 299 dollar काटेंगे उसके बाद प्लस वाला प्लान आता है इसमें आपने पर मन्थ जो है 2300 डॉलर्स देने होते हैं अब नीचे इनके फीचर्स भी आपको सारे के सारे शोग हो रहे हैं कि अगर आप ये बेसिक प्लान लोगे तो इसमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी अगर आप ये शोपिफई प्लान लेते हो तो इसमें क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी और प्लस में आपको ये चीज़ें देखने को मिलेंगी आप लोग इनको रीड कर सेक्टे हो अच्छा इसमें एक ओर डिफरेंस है आप लोग ये चेक करो इदर लिखा हुआ है कि अगर आप third party payments provider यूज़ करते हो जैसे कि stripe हो गया, wise हो गया, pioneer हो गया तो then उस पे आपको कितना charge पड़ेगा 2% tax काटेगा Shopify हर transaction के उपर अगर आप ये Shopify वाला plan ये दूसरे वाला लोग है तो इदर आपको 1% charge पड़ेगा अगर आप third party payments provider यूज़ करते हो तो अभी के लिए मैं ये वाला plan भाई करने वाला हूँ $1 वाला क्योंकि मैंने पहले मीने $1 ही इसको देना है और जब दूसरा मीना आएगा $69 देने के लिए तो मैं इसको दुबारा से क्या करूँगा $1 पे shift कर लूँगा हमारे पास क्योंकि एक trick पड़ी हुई है और मैंने अपने YouTube चैनल पे भी वो वीडियो डाली थी अगर आप हमसे ये service लेना चाह रहे हो तो आप लोग ले सकते हो करना क्या है simple से इधर आना है मेरे channel के उपर चैनल पर आओगे इधर videos के section में आओगे ना नीचे स्क्रोल करना है आपने ये वीडियो पड़ी ही है get Shopify free for lifetime इस वीडियो का link के जो है मैं आपको description box में provide कर दूँगा आप लोग इस वीडियो को लाजमी से जाके watch कर लेना आपको सारा idea हो जागा कि आपने किस तरीके से हमारी ये service जो है वो लेनी है बहुत बहुत चीप service है आप लोग easily ले सकते हो आपको Shopify को ये 69 डॉलर ये 24-25 डॉलर हर महीने देने की जरूरत नहीं है अब इसमें और इसमें फर्रक क्या है basic जो difference है वो ही हम additional staff account add कर सकते हैं 5 इसमें हम नहीं कर सकते तो अब ही के लिए मैं one dollar plan के साथ ही जाओंगा और मैं इसी को purchase कर लेता हूँ बाकी आप recommended नहीं है आप basic के साथ ही जाओ आप advance के साथ या plus के साथ अगर आपके पास budget है तो आप जा सकते हो मैं select Shopify के ओपर click करूँगा अब इतर सबसे पहले right side पे आप देखो तो Shopify plans show हो रहा है today बिल्गुल free है आज मैं बिल्गुल free में इसको use कर रहा हूँ उसके बाद मैंने 30 मई 2028 को इसको एक डॉलर देना है उसके बाद मुझे 29 जून 2028 को ये 92 डॉलर लेगा मेरे से अभी के लिए अगर मैं आपको date भी check रहा हूँ नीचे से open करके आज है 28 मई उसके बाद आप लोग देखो के मैंने इसको 30 मई को देना है एक डॉलर अभी मैं इसका subscription बाय करके दिखाने वालों live आप लोगो को उसके लिए आपको इदर left side पे देखो दो payment method मिलते हैं पेपाल है और credit और debit card देखने को मिलता है अगर आप इंडिया से मुझे देख रहे हो तो देन पेपाल आपके पास easily होगा आप पेपाल के जरीए payment करके वन डालर जो के उदर पाकिसानी 300 रुपया बनता है आपके इंडिया में कितना बनता है मुझे आइडिया नहीं है आप लोगे जैसे पेपाल के जरीए payment कर देनी है otherwise आप किसी और country से मुझे देख रहे हो Canada में बैठके UK में US में या दुबई में बैठे हो तो देन आप credit और debit card को भी यूज कर सकते हो अधर वाइस उदर भी PayPal I think होगा तो आप credit और debit card पे क्लिक करोगे उसके बाद आप लोगे इधर अपने card की details फिल करनी है अब इधर पहले number पे देखो आपका first name last name जो आपकी card के उपर लिखा है गो आप दोगे उसके बाद card का number expiry CV भी दोगे उसके बाद ये address है उसके बाद address आपका show होगा और नीचे अगर मैं scroll करूँ तिदर आपकी country आएगी जो भी country में बैठे हो वो आप select करोगे और subscribe का ये black का बटन है इसके उपर click करके subscribe कर लोगे अभी मैं बैठा हूँ पाकिस्तान में और पाकिस्तान में आप लोगो पता है काफी ज़दा bank account ऐसे हैं जो के online transaction sports नहीं करते तो आप लोग ने ऐसा bank account यूज करना है जो के online transaction sports करता हो जिससे आप लोग online purchasing कर सकते हो आपने अपने सिर्फ कार्ड के अदर detail डालनी है अपना नाम देना है कार्ड देना है expiry cvb देकर इसको subscribe कर लेना है अब इतर काफी ज़दा लोग ऐसे भी हैंगे जो मतरब के bank account जिनके नहीं बने हुए क्योंके मेरे पास काफी ज़द ऐसे cases आते हैं भाई मैं अभी ठारा साल का नहीं हुआ है मेरे पास अभी bank account नहीं है मैं क्या करूँ पहले नमर पे तो आप अपने वालदा का अपने वालद साब का लगा सकते हो गर में किसी का भी लगा सकते हो otherwise अगर आप कहरे हो कि यार यह भी साब कताब नहीं है मेरे पास ना अमी का है ना अबू का है ना घर में कोई है ना मेरा बना हुआ है तब आपने क्या करना है आपने आना है Google Play Store के उपर उधर आपने लिखना है SADA Pay Application यह जो सादा पे की आपन है यह आईकन आपको शो रहा है इसको आप लोगों देख सेक्ट इसका इसको आप लोगों नहीं इंस्टॉल कर लेना है Play Store पे जाके इसको जब इंस्टॉल करो गे ना इसमें आपसे वो कु पाइरी, सीवी, सारा कुछ मिलेगा, आप इस कार्ड को यूज करके, पूरी दुनिया में जिदर मर्जी बैठे हो, आप लोग पर्चेजिंग कर सकते हो, साधा पे की एप्लिकेशन के तूँ, साधा पे की कार्ड के थूँ, तो आप लोग साधा पे यूज कर लेना, आई कार्ड का नंबर भी पूट कर दिया है, एक्सपारी भी दे दिया है, सीवी भी दे दिया है, उसके बाद आपका नीचे एड्रेस है, आपने अपने एड्रेस पूट करके, अपनी कंट्री को स्रेक्ट कर लेना है, अभी मैं सिंपल से इन चीजों को नहीं छेड़ा है, मैं स चलें चेक करके देख लेते हैं मैं इदर सब्सक्राइब पर क्लिक करता हूँ और इदर मैं अभी वीडियो को कोई काटर नहीं लगाऊंगा आपके सामने सारी चीज़े होंगी अगर लगता है फिर भी आपको आइडिया हो जाएगा अद्रवाइस नहीं लगता फिर भी आप साइड पर क्लिक करना है और हमारा जो स्टोर है यह पासवर्ड प्रोटेक्टिड है अब काफी ज़्यदे लोग इदर पूछेंगे के भाई यह सब्सक्रिप्शन हमने भाई क्यों की है तो उन लोगों के लिए यह अंसर है कि जब तक आप सब्सक्रिप्शन भाई नहीं न क्लिक करूंगा जैसे मैंने इदर क्लिक किया है उपर आप लोग देखो ओनलाइन स्टोर इस ओपन टू एवरीवन मतलब कि अब हर बंदा मेरे इस शोपीफाय स्टोर को देख सकता है अगर मैं किसी दोस रिष्चेदार या अपने किसी भी जानने वाले को अपने स्टोर का पूछ सकते हो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलते हैं आज के लिए इतना ही अलाफिस